Welcome back to my channel Saifi's family. जैसा कि मैंने अपनी कम्युनिटी पोस्ट पर आपको बताया था कि हम लोग एक पार्टी अरेंज कर रहे हैं सैटरडे को, तो मुझे टाइम नहीं मिला था तो मैं इसको आज अपलोड करूँगी। तो यहाँ मैंने उसी उसी पार्टी के लिए मैं एक केक बना रही हूँ पाइनएप्पल फ्लेवर वाला। तो उसके लिए मैंने ले लिया है आठ इंच का केक टिन, इसको लाइन कर दिया है इको बेक से। अब एक बॉल में मैंने एक कप पानी में एक कप चीनी को डिज़ोल्व कर लिया था और इसमें मैं डाल दूँगी वन टीस्पून के करीब केक जेल और इससे जा इससे जो केक बनता है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है। तो इसको दो से तीन मिनट के लिए मैं बीट कर लूँगी। आप चाहें तो इसको हैंड विस्कर जो आता है उससे भी कर सकते हैं। और बिल्कुल जो व्हिपिंग क्रीम वाली कंडीशन होती है जब वो फॉर्म हो जाती है तो उसी कंडीशन में हमें इसको लाना है। तो आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं डाल दूँगी आधा कप अनफ्लेवर्ड ऑयल और साथ ही साथ टू टीस्पून पाइनएप्पल एसेंस और इन दोनों चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो दोनों चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब मैंने यहाँ एक छन्नी ले ली है और इसमें मैं दो कप मैदा, आधा cup milk powder, two teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda डाल दूंगी और इन सभी चीज़ों को अच्छे से हमें छान लेना है और मिक्स कर लेना है। तो मैंने सभी चीज़ें अच्छे से छान ली हैं और इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि आपस में सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब जो हमने केक जेल वाला मिक्सचर बनाया था उसमें हमें इसको दो पार्ट्स में डाल देना है और ग्रेजुअली इसको इसके अंदर मिक्स करना है ताकि हमें एक लम्प्स फ्री बैटर इसका मिल सके। तो मैंने इसको दो पार्ट्स जो था वो डाल दिया है और इसी बीच मैंने दस मिनट के लिए भगोने को प्रीहीट करने के लिए रख दिया था जिससे कि वो अच्छे से प्रीहीट हो जाए। और ये हमारा बैटर देखिए अब तैयार है, कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। इसको डाल देंगे हमारा तैयार का किया हुआ जो केक टिन है उसके अंदर। तो मैंने डाल दिया है इसको। अब कर लेंगे टैप टैप टैप। अब इसको पैंतालीस से पचास मिनट के लिए हमें बेक कर लेना है ताकि केक जो है वो अच्छे से हमारा बेक हो जाए। तो रख दिया मैंने इसको भगोने के अंदर। तो पैंतालीस से पचास मिनट हो गए थे और केक जो है वो हमारा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है, आप देख सकते हैं। इसको ठंडा करने के बाद ही निकालना है केक टिन से। तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है, बहुत ही स्पॉन्जी बना है। और बाकी की जो वीडियो है केक की मैं आपके साथ फिर कभी शेयर करूँगी। अभी के लिए इतना ही। अब चलते हैं हमारी डेस्टिनेशन यानी कि hotel Ratangarh palace. तो हम लोग पहुंच गए हैं hotel Ratangarh palace. आप देख सकते हैं रात का टाइम है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था ये। और इसका रूफ जो मेन इसका जो एक अट्रैक्टिव पॉइंट है वो है इसका रूफटॉप। बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, बहुत खूबसूरत लग रहा था रात के टाइम। आप अगर पार्टी करने की सोच रहे हैं तो आप यहाँ जा सकते हैं, आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। तो हम लोग अंदर की तरफ चल दिए हैं। तो या साइड में इसका रिसेप्शन एरिया था और स्टेयर्स थी।
यहाँ स्टेयर्स हैं, चलते हैं लिफ्ट की तरफ, पहुँचते हैं ऊपर। तो हम लोग अपने रूफटॉप पर आ गए हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था इसका जो एक रूफटॉप का जो ये एरिया था। सबसे ज़्यादा ख़ास बात ये लगी मुझे कि इसके अंदर दो पार्ट्स थे। एक तो एक हॉल का जो था स्पेस वो ये ऐसा था। यहाँ मेरे हबी अपने फ्रेंड्स वगैरह से बातें कर रहे हैं। तो इसका एक जो मुझे अच्छा लगा सबसे अच्छा वो ये था कि अगर फीमेल्स जो होती हैं वो थोड़ी सी अनकंफर्टेबल फील करती हैं तो उनके लिए एक अलग एरिया था, ये हॉल था और मेल्स के लिए अलग था। तो हम लोग यहाँ खड़े होकर बातें कर रहे हैं। और देखो बाहर का जो एक व्यू था यहाँ से वो इतना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। सर्दी का टाइम था लेकिन बिल्कुल नहीं लग रहा था, इतनी ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी लेकिन बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि ठंड है। तो टेरेस पर से हमने देखो इसका जो व्यू लिया वो कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, बहुत अच्छा है। अगर आप लोग सोच रहे हैं यहाँ पार्टी अरेंज करने का तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं हम लोगों से। खाना बहुत टेस्टी था, खाना इतना ज़्यादा टेस्टी बना था, बहुत अच्छा लगा और सभी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, सर्विस बहुत अच्छी है। चलते हैं नीचे की तरफ। तो इधर की तरफ साइड में बुफ़े एरिया है, तो ये बुफ़े एरिया बनाया हुआ है हमने, लेकिन अभी खाना स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी खाना नहीं खाना है, अभी थोड़ा सा वेट करना है हमें। तो और सब और इसका एक जो अट्रैक्टिव पॉइंट था वो ये था कि टेरेस के नीचे इन लोगों ने इस तरह का एक आर्टिफिशियल प्लांट से इस तरह की वो बनाया था डिज़ाइन, जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। तो ये हॉल है, हॉल एरिया भी बहुत ज़्यादा बड़ा था इसका, बहुत अच्छा था। मतलब कंप्लीट पैकेज है एक पार्टी के लिए जो होना चाहिए वो बिल्कुल कंप्लीट था। यहाँ एरिया बहुत बड़ा था। ये मीठे पानी की सैलेड है जो बहुत अच्छी थी। इसका एक टेस्टिंग प्रोसेस रखा था ताकि किसी तरह की कोई कंप्लेन ना हो। ये है किचन एरिया। हालांकि किचन एरिया में जाने की परमिशन नहीं होती है, लेकिन जो बच्चे थे वो फिर भी ले गए थे थोड़ा सा वीडियो शूट करने के लिए। सर्विस बहुत अच्छी थी इन लोगों की। सर्विस ए को मैं इनकी दूंगी टेन आउट ऑफ टेन। रात को देखो कितनी ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं। वो गाना है ना, ठंडी ठंडी ये हवाएं हमको चुपके चुपके क्या कहती सुनो। अभी रखते हैं गाने को साइड में। ये है चिकन सीख कबाब जो स्टार्टर में थे। इनकी खासियत ये थी कि इतने ज़्यादा सॉफ्ट थे ये, बहुत ज़्यादा अच्छे बने थे। चिकन बिरयानी है और खाने में जो ऑप्शन था और वो था चिकन टिक्का मसाला, मटन रोगन जोश, मूंग बादाम का हलवा, शाही गुलाब जामुन। खाने की खासियत ये थी कि जो मीठा था इनमें डेजर्ट्स में इतना ज़्यादा बैलेंस था, क्योंकि कई बार होता है कि डायबिटिक जो पेशेंट होते हैं तो उन लोगों को मीठा खाने का शौक़ होता है, तो वो भी इजीली खा सकते थे। तो यहाँ केक आ गया है और ये है हमारी शीबा बाजी, मेरे रूबी भाई खड़े हैं, भाभी खड़ी हैं। तो जो केक मैंने बनाया था वो इन्हीं के लिए बनाया था। एक तो ये लोग उमरा से वापस आए थे तो थोड़ा सा खुश हुए बहुत ज़्यादा केक को देखकर। बहुत अच्छा लगा जब इन लोगों ने केक कट किया, सभी को बहुत खुशी हुई और शीबा बाजी को केक बहुत पसंद आया, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया केक, तो अच्छा लगा बहुत ज़्यादा।
केक जब इन कट किया तो सभी बहुत ज़्यादा खुश थे। तो केक कट हो गया है, अब सब खा रहे हैं केक। आप देख सकते हैं हम लोग सब यहीं खड़े हैं। बहुत ज़्यादा कहते हैं ना अपनों के साथ खुशी दोगुनी हो जाती है, तो वो वाला एक ये सीन था। तो और जिसमें अपने ना हो वो खुशी खुशी नहीं होती है। तो बस केक कट कट गया है, सबने केक खा लिया है। बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा लगा केक भी सबको। आप वापस चलते हैं रूफटॉप की तरफ। और खाने में जो एक जो मसाले हम लोगों ने यूज़ किए थे वो बिल्कुल जो हम लोग घर में यूज़ करते हैं बिल्कुल वो था। गुलाब जामुन का जो एक जो टेस्ट था वो बहुत अच्छा था। इसमें जो ज़ाफ़रान का जो एक टेस्ट था वो बहुत अच्छा था। बहुत लाजवाब खाना था। और चिकन टिक्का मसाला जो होता है वो नॉर्मली वाइटिश कलर का होता है, लेकिन उसमें हमने एक रेड टच दिया था ताकि इसकी जो रंगत है वो खिल कर आए। और टेस्टी भी बहुत बना था खाना, स्पाइसेस बिल्कुल बैलेंस थे, बहुत ज़्यादा टेस्टी था। अगर आप लोग सोच रहे हैं यहाँ अपनी पार्टी के लिए तो एक बेस्ट ऑप्शन है, कंप्लीट पैकेज है आपके लिए। तो रात को साढ़े दस ग्यारह बज गए थे हम लोगों को वापस आने में। तो बस चलते हैं घर की तरफ, आ गए हम लोग बाहर और अभी जो है वो लेने गए हैं गाड़ी। बहुत ठंडी ठंडी हवाएं थी, लेकिन बहुत इन्जॉय किया, बहुत अच्छा लगा। आप एक बार ज़रूर विज़िट कीजिएगा यहाँ। और फिर मिलती हूँ मैं आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
Fearless.